उत्तर प्रदेश की ताजनगरी आगरा में एक युवक ने अपनी गर्लफ्रेंड और उसकी सहेली के साथ मिलकर अपनी गर्भवती पत्नी की चाकुओं से ताबड़तोड़ वार कर बेरहमी के साथ हत्या कर दी और हत्या के बाद पति वहीं पत्नी की लाश के बराबर में अपनी गर्लफ्रेंड के साथ सो गया। सुबह वह तीनों मिलकर लाश ठिकाने लगाने की तैयारी में ही थे, लेकिन ऐन मौके पर युवक के पिता आ गए। इसके बाद दोनों लड़कियाँ मौका देखकर वहाँ से भाग निकली। युवक की पिछले साल दिसंबर यानी छह महीने पहले ही शादी हुई थी। दरअसल यह दिल दहला देने वाली वारदात थाना न्यू आगरा के नगला हवेली की है। यहाँ रिटायर्ड शिक्षक साहब सिंह चौधरी अपनी बुजुर्ग माँ, पत्नी और बेटे उमंग के साथ रहते हैं। उमंग की 11 दिसंबर 2021 को रूनंगकता की रहने वाली प्रीति से शादी हुई थी। घर दो मंजिला है, नीचे के हिस्से में बेटा और बहू रहते हैं, जबकि ऊपरी हिस्से में साहब सिंह और उनकी पत्नी रहती है। आरोपी के पिता साहब सिंह ने बताया कि रविवार सुबह जब वह ऊपर से नीचे आए तो बेटे के कपड़ों पर खून लगा था और बहू की लाश कमरे में पड़ी हुई थी। उस समय दो लड़कियाँ भी कमरे में मौजूद थी। उनको देखकर वह दोनों लड़कियाँ मौके से भाग गई। हत्या की सूचना पर एसपी सिटी विकास कुमार भी मौके पर पहुँचे। पुलिस ने बताया कि प्रीति के गला रेत कर हत्या की गई है। शरीर पर कई जगह चाकू के निशान हैं। उन्होंने कहा कि आरोपी के पिता ने जिन दो लड़कियों की हत्या में शामिल होने की बात कही है, उनकी भी तलाश की जा रही है। पुलिस पूछताछ में आरोपी पति उमंग ने पहले बहाने बनाए, लेकिन पुलिस की सख्ती पर उसने हत्या की बात कबूल कर ली। उसने बताया कि उसकी दो गर्लफ्रेंड है, उनके चक्कर में उसका अक्सर पत्नी के साथ झगड़ा हुआ करता था। गर्लफ्रेंड के चक्कर में ही उसने नशे में अपनी पत्नी की बेरहमी से हत्या कर दी। उसने प्रेमिका और उसकी सहेली की हत्या में शामिल होने की भी बात कही है। पुलिस ने वारदात में इस्तेमाल किए गए हथियार भी बरामद कर लिया है। पूछताछ में उमंग ने पुलिस को यह भी बताया कि वह प्रीति के साथ शादी नहीं करना चाहता था। प्रीति अब ढाई माह की गर्भवती थी, इस वजह से वह और भी ज्यादा परेशान रहता था। वहीं इस मामले में ऑफिशियली पुलिस कुछ भी नहीं बोल रही है। हालाँकि सूत्रों ने बताया कि उमंग की पत्नी की हत्या करके वह उसकी लाश ठिकाने लगाने की कोशिश में था। इसमें उसकी प्रेमिका और उसकी एक सहेली भी शामिल थी। उमंग की प्रेमिका जयपुर में एक टेक्सटाइल फर्म में नौकरी करती है और वह इस समय आगरा आई हुई थी। शनिवार रात को उमंग प्रेमिका और सहेली को लेकर घर के पास ही एक प्लॉट में उन दोनों को छिपा दिया था। रात में झगड़ा हुआ और फिर पत्नी के सोने के बाद उसने दोनों को घर के अंदर बुला लिया। प्रेमिका अपने साथ छुरा लेकर आई थी और उसी से पत्नी की बेरहमी के साथ हत्या की। लाश को ठिकाने लगाने से पहले ही पिता नीचे आ गए और मामला खुलने पर प्रेमिका और इसकी सहेली वहाँ से भाग निकली। उमंग के घर के आसपास रहने वाले पड़ोसियों का कहना है कि वे अय्याश किस्म का है, परिवार में भी वह किसी की नहीं सुनता। जैसे तैसे करके छह महीने पहले परिवार वालों ने उसकी शादी प्रीति से करवाई थी। इसके बाद भी वह अक्सर लड़कियों के साथ घूमता रहता था। हत्यारोपी पति उमंग दयालबाग में कार वॉश सेंटर चलाता था। उसके दो और भाई हैं, एक दयालबाग में ही अपने परिवार के साथ अलग रहता है, जबकि दूसरा भाई नोएडा में रहता है। उमंग की मां अपने बेटे के साथ इस समय नोएडा गई हुई थी और पिता घर में अकेले थे। फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और अभी उससे सख्ती से पूछताछ की जा रही है।